Hi friends, मैं हूँ Aarti and welcome back to my channel Arti's Arts. आज हम देखने वाले हैं mix dal dosa की रेसिपी। इसमें प्रोटीन की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। सिर्फ चावल के डोसे खाने के अलावा आप नाश्ते में ये mix dal dosa भी बना सकते हो। बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है, स्पेशली वेजिटेरियंस के लिए जिनका प्रोटीन इंटेक बहुत कम होता है। तो इसमें हमने ऐसे स्पेसिफिक क्वांटिटी रखी नहीं है, मैंने अपना जो भी क्वांटिटी मेजरमेंट्स है वो आपको दिखा दिया है वीडियो में। बस अगर आपके पास कुछ दाल अवेलेबल ना हो तो आप उनको रिप्लेस भी कर सकते हो या तो आप टोटली एलिमिनेट भी कर सकते हो। बस आपको चावल दो कटोरी चाहिए और बाकी सारी दाल मिलकर आपको तीन कटोरी चाहिए, ठीक है। ये मिक्सचर फाइव कटोरी के हिसाब से मैंने आपको दिखाया, मतलब फोर पर्सनस के लिए इनफ है और एकदम पेट भर के हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं रेसिपी।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने मेजरमेंट के हिसाब से सारे दाल और चावल जो है वो निकाल कर रख दिया है। यहाँ पर मेन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो है चने की दाल और उड़द की दाल का मेजरमेंट आपको चेंज नहीं करना है। बाकी दाल आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जैसे मसूर की दाल हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होती तो आप एलिमिनेट भी कर सकते हो, ठीक है। तो आपको चने की दाल जो है यहाँ पर लेनी है 1 कप, ठीक है। मेथी दाने लेने हैं 2 टेबल स्पून और उड़द की दाल लेनी है हाफ़ कप, मूंग दाल लेनी है आपको लगभग 1 कप और तुअर की दाल और मसूर की दाल दोनों भी वन फोर्थ वन फोर्थ कप आपको लेना है। लगभग ये 3 cups के इक्विवेलेंट सारे दाल मिलकर हो जाएगा। और 2 cups इसके लिए हमने राइस लिया है। थोड़ी सी क्वांटिटी कम ज़्यादा होने से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। और मेथी दाने स्किप नहीं करने हैं, उससे क्या होगा कि आपके डोसे बहुत क्रिस्पी बनेंगे। सारे दाल को मैं एक बाउल में निकाल रही हूँ एक्सेप्ट मेथी दाना। मेथी दाने को आपको धोना नहीं है, क्योंकि हम जब आ, हाथ लगाकर ये जो दाल और चावल का मिक्सचर है उसको धोएंगे तो गीले मेथी दानों को आप ह्यूमन टच के वजह से वो कड़वे हो जाते हैं और वो कड़वाहट जो है वो बढ़ती जाती है। तो आपको पहले दाल और चावल का मिक्सचर जो है वो धोकर लेना है अच्छे से, 2 या 3 पानी से इस तरह से आप धोकर ले लीजिए ताकि जो पाउडर वगैरह लगी होगी दाल चावल को निकल जाएगी। और इसमें हम लगभग 4 टू 5 cups जो है वाटर डालेंगे, डिपेंडिंग ऑन हमारा दाल और चावल का मिक्सचर कितना हुआ है और हमने कौन सी चावल की क्वालिटी जो है वो यूज़ की है। बासमती राइस आपको नहीं यूज़ करना है इसमें, आप नॉर्मल बाकी कोई भी राइस जो है वो यूज़ कर सकते हो। और अब मैं इसमें मेथी दाने डाल रही हूँ, ठीक है। इसको ढककर 4 घंटे लग मिनिमम 4 आवर्स आपको रखना है और 4 आवर्स के बाद ये इस तरह से अच्छे से भीग जाएंगे, ठीक है। अब हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो कम से कम पानी लेते हुए हम ग्राइंड करेंगे ताकि हमारा मिक्सचर ज़्यादा पतला ना हो जाए, ठीक है। और अगर आपको मिक्सचर जो है वो पतला करने की ज़रूरत पड़े तो आप ये वाटर जो है वो यूज़ कर सकते हो और एडिशनली नॉर्मल कोल्ड वाटर भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। बट पहले ही वाटर ज़्यादा लेने ले लिया अगर मिक्सचर बनाते समय तो मिक्सचर अच्छे से ग्राइंड नहीं होता है, दरदरा रह जाता है, ठीक है। तो आपको मिनिमम वाटर यूज़ करके ये मिक्सचर जो है इसको ग्राइंड करना है एक फ़ाइन पेस्ट में। जैसे हम कोई भी इडली का बैटर बनाते समय करते हैं उसी तरह यहाँ पर करना है। और टेस्ट के लिए और स्पाइसेस के लिए हम इसमें बस Garlic और नमक डाल रहे हैं। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो आप ग्रीन चिली भी डाल सकते हो, एक या दो, ठीक है। ये सारा मिक्सचर हमारा अच्छे से ग्राइंड हो गया है, आप देख सकते हो फाइन पेस्ट हमने बनाई है यहाँ पर। अब हम इसको एक बाउल में या वेसल में निकाल लेंगे और ये यूज़ करने के लिए डायरेक्टली रेडी है। हमने पहले ही इसको चार घंटे भिगोकर फिर पेस्ट किया है, तो पेस्ट भी अच्छे से हो गई है और हमारे सारे दाल जो है वो अच्छे से भीग गए थे। तो आप देख सकते हो कितने अच्छे से ग्राइंड हुआ है और मिक्स भी हुआ है, ठीक है। अब हम मिक्सचर की जो कंसिस्टेंसी है वो चेक करेंगे। ये हल्का सा गाढ़ा लग रहा है तो हम थोड़ा सा पानी यूज़ करेंगे इसमें। और मैंने ग्राइंड करते हुए सारा पानी यूज़ कर लिया था, तो ये मैंने नॉर्मल वाटर यूज़ किया है और इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो एडजस्ट कर लेनी है आपको, ठीक है। एक बार कंसिस्टेंसी एडजस्ट हो गई तो यहाँ पर मैंने एक पैन रखा है गर्म होने के लिए। ये नॉन स्टिक पैन है या आप तवा भी बोल सकते हो, जिस पर मैंने नमक का पानी छिड़क कर देखा कि ये गर्म हुआ है क्या, और बहुत ही थोड़ा सा ऑयल हम इस पर लगाएंगे। अगर आप ऑयल ज़्यादा लगाओगे तो आपके डोसे ज़्यादा ऑयली होंगे और क्रिस्पी नहीं बन पाएंगे, तो आप ज़्यादा ऑयल ना लगाएं डोसे बनाते वक्त। उत्तपा बनाते वक्त एक बार चल जाता है, बट डोसे में आपको बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लगाना है, ठीक है। और इस तरह से इसको जितना हो सके उतना थिन आप स्प्रेड कर दो। और थोड़ा सा पानी मैंने यहाँ छिड़का है और एक दो बूंद ऑयल वापस से डाल दिया है, ठीक है। और इसको अच्छे से ब्राउन होने तक सेकेंगे और जब ये हल्की हल्की साइड्स छोड़ने लगे तब हम इसको चेक करेंगे। आप देखिए कितना अच्छा ब्राउन और गोल्डन ब्राउन हुआ है, बहुत ही क्रिस्पी और यमी लगता है ये dosa. और इस बहाने से सारे दाल भी आपके खाने में चले जाते हैं, बिकॉज़ हम हमेशा चावल का जो dosa बनाते हैं उससे तो ये high protein है। और इसको मैंने चिली सॉस और टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching. Bye bye, take care.